जय हिंद फ्रेंड्स। तो जैसा कि जब से एनएसपी पोर्टल पर अपडेट आया हुआ है, जब से सभी बच्चे, सभी स्टूडेंट्स एनएसपी पोर्टल पर अपना फेस ऑथेंटिकेशन करने में लगे हुए हैं, ओटीआर करने में लगे हुए हैं, लेकिन उनको कहीं ऐप नहीं मिल रहा है, कहीं लॉगिन का डिटेल यानी कि ओटीआर और पासवर्ड तो मिल जा रहा है, लेकिन लॉगिन क्रेडेंशियल गलत बता रहा है। इस जगह आपको क्या करना है पूरी जानकारी हम आपको देंगे। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में वीडियो को भी लाइक कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो यहाँ पर जब से एनएसपी पोर्टल पर अपडेट आया हुआ है तो यहाँ पर आपको ओटीआर करने के लिए कहा जा रहा है। बार बार आपके पास मैसेज आ रहा है और अब आप लोग ओटीआर करने में लगे हुए हैं। कुछ का ओटीआर हो जा रहा है लेकिन फेस ऑथेंटिकेशन नहीं हो रहा है, लॉगिन प्रॉब्लम आ रही है। तो आपको क्या करना है पूरा देखिए, क्योंकि कुछ बच्चे दूसरा ऐप डाउनलोड कर ले रहे हैं, कोई कोई दूसरा ऐप डाउनलोड कर ले रहा है, जिससे प्रॉब्लम हो रही है। तो यहाँ पर देखिए आपको सिंपल दो ऐप डाउनलोड करने हैं, कौन-कौन से, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वो दो ऐप आपको डाउनलोड कर लेने हैं, उन दो ऐप को डाउनलोड कर लेना है। इसके बाद ही आपको आधार ऑथेंटिकेशन सबसे पहले करना पड़ेगा। आधार वाला आपको ऐप कहाँ से मिलेगा, सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पर जाना है एनएसपी की ऑफिशियल वेबसाइट पर और यहाँ पर क्लिक here के बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग क्लिक here के बटन पर क्लिक करेंगे तो एक नोटिफिकेशन आपकी डाउनलोड हो जाएगी। इस नोटिफिकेशन में आपको ऐप के दो लिंक दिए गए हैं, पूरा प्रोसेस आपको बताया गया है। अगर फिर भी नहीं होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर आपको दो ऐप देखिए देखने को मिलेंगे। Following step required generate OTR number. तो सबसे पहले जिनका ओटीआर जनरेट नहीं हो रहा है उनको क्या करना है, सबसे पहले Aadhaar face RD app आपको डाउनलोड करना है। वो आपको कहाँ मिलेगा, वो आपको लिंक इसकी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वो भी आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, उसके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। सिंपली आप लोग उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो जैसे ही आप लोग उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप सीधे प्ले स्टोर पर पहुंच जाएंगे और वो आपको ऐप डाउनलोड कर लेना है आधार फेस आरडी। ये आपको अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। जिनके में दिखा रहा है कि ये आपके ऐप के लिए कंपेटेबल नहीं है तो उनको अपना जो फ़ोन है अपडेट करना पड़ेगा, फिर कोई दूसरे जा फ़ोन से जाकर आप लोग कर सकते हैं। ये Aadhaar face RD app download कर लेंगे। यहाँ पर आधार डाल के आपको एक्टिवेट कर लेना है, पूरा प्रोसेस कर लेना है। इसके बाद क्या करना है, इसके बाद ही आपको download install N C R O T R app, आपको N S P O T R app download करना है। तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो यहाँ पर इस पर सिंपली आप क्लिक करेंगे तो इसके ऐप पर आप पहुँच जाएंगे। यहाँ पर अभी इसके 10 के डाउनलोड ही हुए हैं, यानी कि ये आपका ओरिजिनल ऐप है NSP OTR का। ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहाँ से जाकर आप लोग इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। यहाँ पर डाउनलोड कर लेंगे।
फिर आगे का प्रोसेस क्या रहेगा, जब इसको आप लोग डाउनलोड कर लेंगे इसके बाद आगे का प्रोसेस यहाँ पर आपको इस प्रकार का ये आपका ऐप खुल के आएगा। आपको e K Y C with face authentication पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको क्या करना है, send O T P reference number आपको यहाँ पर अपना डाल देना है जो आपके पास आया हुआ है। इसके बाद सेंड ओ टी पी पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको ओ टी पी डाल देनी है जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वहाँ पर मिल जाएगी। इसके बाद इंटर कैप्चा कोड नेक्स्ट आपको क्लिक कर देना है। क्या करना है, नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट करेंगे, इसके बाद आपको आ जाएगा यहाँ पर आधार वगैरह डिटेल आ जाएगी। इसके बाद आपको यहाँ पर प्रोसीड फॉर फेस ऑथेंटिकेशन पर क्लिक कर देना है। करेंगे तो आपको ओ टी आर और आ जाएगा। इसके बाद जब आप लोग लॉगिन करने जाएंगे वहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है कि सर हम लॉगिन कर रहे हैं तो लॉगिन पासवर्ड तो मुझको मिल चुका है, लेकिन क्या हो गया है, मेरा जो लॉगिन नहीं हो रहा है, लॉगिन पेज नहीं आ रहा है, लॉगिन क्रेडेंशियल गलत बता रहा है। तो ये देखिए अभी जो है अभी अभी एनएसपी पोर्टल पर नया नया ये ऐप लॉन्च हुआ है, तो अभी इसकी अपडेट की प्रोसेसिंग जारी है। तो आप लोग घबराइए मत कि लॉगिन नहीं हो रहा है, मेरा पासवर्ड गलत बता रहा है, तो उसमें आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अभी ये अपडेट के प्रोसेस में चल रहा है, अभी बहुत टाइम है। आपको अभी भी अगर आप ओटीआर ना करना चाहें तो अभी आपको ओटीआर करने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि अभी स्कॉलरशिप कोई अप्लाई करने के लिए आया हुआ नहीं है। जब स्कॉलरशिप अप्लाई करने के लिए आएगा तब आप लोग इसे अपना ओटीआर कर लीजिएगा। तो दो तीन दिन वेट कर लीजिए, अभी अपडेट चल रहे हैं तो अपडेट हो रही है साइट और ऐप भी अभी बन रहा है, तो उसमें थोड़ा टाइम लगेगा अपडेट होने में। जानकारी बहुत सी होती है तो उसे अपडेट करने में भी टाइम लगता है। तो यहाँ पर आपको लॉगिन भी हो जाएगा, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अभी इसको रोक दीजिए जो आप कर रहे हैं, इसमें ज़्यादा जल्दीबाजी में मत पड़िए कि अभी ये कर देंगे, अगर आज नहीं कर पाएंगे तो आप दोबारा नहीं हो पाएगा, वो ऐसा नहीं है। आप चाहें जब फेस ऑथेंटिकेशन कर सकते हैं, उसके लिए आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये आपको प्रोसीड लॉगिन प्रॉब्लम आ रही है तो उसका सोल्यूशन यही है कि आप थोड़ी देर वेट करिए या फिर करते रहिए, आपका लॉगिन हो जाएगा। ये थी जानकारी जो आपको देनी थी। ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसी से आप लोग ऐप डाउनलोड करिएगा, नहीं तो आपको ये बार-बार प्रॉब्लम आती रहेगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जानकारी पसंद आई चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।